बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अस्सलाम वालेकुम जनाब। I hope कि आप सब लोग बिल्कुल ठीक होंगे। I am sure कि आपको ये जो course है इसकी बेसिक्स या इसका मकसद पता होगा कि ये उन बच्चों के लिए डिज़ाइन किया गया है who are new to accounting, जिन्होंने इससे पहले कभी अकाउंटिंग नहीं पढ़ी है। इन बच्चों को आप लोगों को एग्जाम्पशन मिल गई पीआरसी 4 पेपर की, which was introduction to accounting, और उस एग्जाम्पशन की वजह से आपको ये चीज़ें, ये नॉलेज नहीं पता चली। तो इसके लिए नियर पीयर की तरफ से हम लोगों ने आपको एक course फ्री ऑफ कॉस्ट दिया है, जिस course में इस वक्त आप ये वीडियो देख रहे हैं। इस course के अंदर क्या है, इसको कैसे पढ़ना है, इसके ऊपर कितना टाइम लगेगा, इसके फीचर्स क्या हैं, क्या इसकी मदद से आप अपने, अ, जो इंट्रोडक्शन टू अकाउंटिंग के जो कॉन्सेप्ट्स हैं वो कंप्लीट कर सकते हैं, और क्या इसकी बेसिस के ऊपर आप FAR 1 शुरू कर सकते हैं। इन बातों के ऊपर आज हम डिस्कशन करेंगे इस, इस सेशन में। सबसे पहली चीज़ तो ये है कि ये एएफसी के उन स्टूडेंट्स के लिए है जिनको बिल्कुल भी अकाउंटिंग नहीं आती है और उनको अकाउंटिंग की बेसिक नॉलेज दे दी जाए ताकि वो FAR 1 जब शुरू करें तो जिस भी कॉलेज से शुरू करें वहाँ पे उनको ये बेसिक नॉलेज ज़रूर पता हो। और ये बिल्कुल सिर्फ आप लोगों के लिए स्पेसिफिक course है जिन्होंने अभी एएफसी क्लियर किया है। आप लोग अगर इसमें से कुछ लोगों ने, आ, इससे पहले बीकॉम में या आईकॉम में अकाउंटिंग पढ़ी है तो वो उस अकाउंटिंग की नॉलेज की बेस के ऊपर भी FAR 1 पढ़ सकते हैं। लेकिन in that case it is better कि आप इस course के जो notes हैं उनको एक दफ़ा गो थ्रू कर लें, जिससे आपको ये ज़रूर अंदाज़ा हो जाएगा कि आपको कितनी चीज़ें आती हैं और क्या आपको ये course लेना चाहिए या नहीं लेना चाहिए। इस course के अंदर बहुत ही स्पेसिफिक टॉपिक्स ऐड किए गए हैं which are needed for your FAR 1 course, जो कि मॉड्यूल बाय मॉड्यूल ऐड कर दिए गए हैं। ये एक 30 दिन का प्लान है, इसमें डे बाय डे आपको वीडियोस दे दी गई हैं। हर दिन का एक अलग मॉड्यूल बना है, सब मॉड्यूल बना है, और इन 30 डेज के अंदर अंदर आप इस, अ, जो course है इसको कंप्लीट कर सकते हैं। बल्कि आप इन 30 डेज के अंदर भी मजीद देखें तो अप्रॉक्सीमेटली 24 से 25 दिन जो है ये आपके वर्किंग डेज हैं, और बीच में हर मॉड्यूल के बाद एक दिन आपको रेस्ट का मैंने सजेस्ट किया है। और रेस्ट का मतलब ये नहीं है कि आपने नहीं पढ़ना, रेस्ट का मतलब है revisions and any follow up, अगर आपकी कुछ चीजें लेट हो रही हैं तो वो आप करेंगे। इस लेक्चर के अंदर एक डेडिकेटेड Whatsapp group है जो कि आपको उसका लिंक नजर आ रहा होगा। आप उस Whatsapp group पे ज्वाइन करके, अ, इस course के स्पेसिफिक मेरे से क्वेश्चंस पूछ सकते हैं, और ये सर्विस भी आपके लिए फ्री ऑफ कॉस्ट है।
इस course के कुछ स्पेसिफिकली डिजाइंड नोट्स हैं जो कि सिर्फ और सिर्फ इस course, course को सपोर्ट करेंगे। ये कुछ 160-170 सफ़ों के नोट्स हैं जिनमें तमाम इंपॉर्टेंट क्वेश्चंस जो कि वीडियोस में डिस्कस हुए हैं या जो मैं चाहता हूं कि आप प्रैक्टिस कर लें, वो उसमें मैंने डाल दिए। तो कहने का मतलब ये है कि इसके अपने अलग से स्पेसिफिक नोट्स हैं, आपको कोई FAR 1 वगैरह की या इंट्रोडक्शन टू अकाउंटिंग की बुक भी लेने की जरूरत नहीं है, क्योंकि उसमें बहुत सारी चीज़ें होंगी और आपके पास वक्त कम है और आपने बेसिक नॉलेज हासिल करनी है। मैं क्योंकि FAR 1 का भी टीचर हूँ तो मुझे अंदाज़ा है कि what are the topics that should be done, that should be discussed before, uh, going to FAR 1। तो मैंने एक बड़ा मिनिमलिस्टिक सा course बनाया है ताकि इसमें कोई ज़्यादा चीज़ें भी ना आपको कराई जाएं और कम चीज़ें भी ना हो, और आप अपना FAR 1 का course जब मार्च में आप किसी भी कॉलेज में पढ़ते हैं वहाँ से आपकी जब क्लासेस शुरू हों तो आपको FAR 1 के लिए उसको शुरू करने के लिए दिक्कत का सामना ना करना पड़े। जो बेसिक टॉपिक्स हैं उनकी 100% कवरेज है। ऐसा नहीं है कि उनको मैंने किसी क्रैश course से या रिवीजन सेशंस की तरह से पढ़ाया हुआ है, मैंने उनको बिल्कुल वैसे पढ़ाया हुआ है कि जैसे स्टूडेंट ने इससे पहले कभी अकाउंटिंग नहीं पढ़ी और वो पहली दफ़ा क्लास में बैठ के जब ये टॉपिक्स पढ़ता है, ये बिल्कुल वही वाले लेक्चर्स हैं। ये जो लेक्चर्स हैं ये आपके पास फ्री ऑफ कॉस्ट आपके एग्जाम के दिन तक अवेलेबल होंगे। कुछ लोग अभी बी लॉ का फास्ट ट्रैक का course कर रहे हैं और वो ये परेशान है कि वो ये फ्री वाली अपॉर्चुनिटी ज़ाया ना कर दें। तो जनाब बिल्कुल आपको इसमें परेशान होने की ज़रूरत नहीं है। बी लॉ के एग्जाम I think 8 मार्च को हो रहा है, उसके बाद भी ये course तकरीबन 31 मार्च तक आपके लिए अवेलेबल रहेगा फ्री ऑफ कॉस्ट। उस टाइम पीरियड के दौरान आप इसको कवर कर सकते हैं। और जैसा कि मैंने कहा कि ये तकरीबन 24-25 दिन है, तो you can complete your topics after that very easily. तो अभी आप सिर्फ और सिर्फ बी लॉ के फास्ट ट्रैक अगर आप ले रहे हैं तो उसके ऊपर फोकस करें और उसके बाद इंशाल्लाह ये course आपके लिए अवेलेबल होगा, आप इसको पढ़ लीजिएगा बाद में। तो ये कुछ बेसिक फीचर्स हैं जो इस course के हैं। हम आगे चलते हैं और मैं आपको क्विकली बता देता हूं कि आपने इस course को पढ़ना कैसे। सबसे पहली चीज तो है वो है course schedule. अगर आप इस course में जाएं, अब मैं आपको दिखाता हूं ये course कहां से आपको नजर आएगा। आपने जाना है नियर पीयर की वेबसाइट पे। नियर पीयर की वेबसाइट है near peer dot O R G slash landing. तो ये स्लैश लैंडिंग खुद ही इसके आगे आ जाएगा। आपने सिर्फ लिखना है near peer dot O R G, तो ये वेबसाइट आपके पास ओपन हो जाएगी। यहां से आप सीए के अंदर जाएंगे और सीए के अंदर आप स्क्रॉल करेंगे तो आपको पर्पल कलर का एक course नजर आएगा जिसके ऊपर फ्री भी लिखा हुआ है। This is your course pre FAR 1 for students of AFC December 2021। और आप देखें कि यहाँ पे कोई प्राइस नहीं लिखी हुई है। जब आप इसके ऊपर क्लिक करेंगे तो आपको इस course के अंदर कुछ चीज़ें नजर आएंगी। यहाँ पे देखें pre FAR 1 के नीचे व्यू course schedule लिखा हुआ नजर आ रहा है। आप इसके ऊपर क्लिक करेंगे तो एक course schedule open हो जाएगा। अब जरा गौर से देखिएगा, course schedule में मॉड्यूल नंबर 2 है आपका पहला मॉड्यूल जो आपने पढ़ना है, क्योंकि फर्स्ट मॉड्यूल में तो ये इंट्रोडक्शन वाली वीडियो अपलोड हो जाएगी। जब आप मॉड्यूल नंबर 2 में जाएंगे तो आपको यहाँ पे डे 1 के आगे 3 वीडियोस नजर आ रही हैं। तो पहले दिन आपने सिर्फ ये 3 वीडियोस देखनी है और इससे रिलेटेड नोट्स के क्वेश्चंस करने। ये ज्यादा से ज्यादा 1 घंटे की वीडियोस होंगी या 1 घंटे से भी कम की वीडियोस होंगी, क्योंकि नियर पीयर के ऊपर हम लोग घंटे घंटे के लेक्चर्स अपलोड नहीं करते हैं। हम कंटेंट को इस तरीके से प्रेजेंट करते हैं कि स्टूडेंट के लिए अंडरस्टैंडेबल हो और वो उसमें कोई बहुत ज़्यादा लेंथी चीज़ें ना हो। डे 2 के अंदर आपने ये 2 वीडियोस देखनी है, वीडियो नंबर 4 और 5, और इसके अंदर एग्जाम्पल नंबर 6, 7 और 8 डिस्कस हो रही है। अब ये एग्जाम्पल्स और उनके सोल्यूशंस आपको कहाँ से मिलेंगे, तो आप दोबारा course पे वापस जाइए। आपको यहाँ पे देखें लिखा हुआ नजर आ रहा है click here to download notes. आप नोट्स पे क्लिक करेंगे तो ये नोट्स ओपन हो जाएंगे which are 160 pages. In notes को प्रिंट कराने की हरगिज़ ज़रूरत नहीं है, आप इनको पढ़ते पढ़ते जाएं, आपको इंशाल्लाह इन नोट्स के अंदर तमाम FAR ये इंट्रोडक्शन टू अकाउंटिंग का कॉन्सेप्ट मिलेगा। इसमें तमाम क्वेश्चंस हैं, पूरे शॉर्ट नोट्स हैं, हर क्वेश्चन जो कि प्रैक्टिस क्वेश्चन है उसका सोल्यूशन भी यहाँ पे मौजूद है। तो जो जो चीज़ें हम लोगों ने course में डिस्कस की हैं आपको उसके स्पेसिफिक नोट्स भी मिल गए हैं। अकाउंटिंग के अंदर ये होता है कि नोट्स देखने में बहुत ज़्यादा बड़े लग रहे होते हैं, लेकिन ये इतने बड़े नोट्स होते नहीं हैं, क्योंकि इनमें क्वेश्चंस और उनके सोल्यूशंस के ऊपर काफ़ी ज़्यादा पेजेस जो है ना वो यूज़ हो जाते हैं। हम लोग वापस आते हैं, किसी एक मॉड्यूल में चलते हैं, मॉड्यूल नंबर 2 में चलते हैं जो आप सबसे पहले दिन शुरू करेंगे। तो मॉड्यूल 2 के अंदर भी आप देखेंगे कि आपको डे बाय डे स्केड्यूल नजर आ रहा है। वही जो 3 वीडियोस थी जो पहले दिन आपने पढ़नी थी, वो 3 वीडियोस यहाँ पे पहले दिन के अंदर अपलोडेड हैं, वीडियो 1, वीडियो 2 एंड वीडियो 3। जो वीडियोस आपने डे 2 में पढ़नी है वो यहाँ पे आपके पास लिखी हुई है। तो जिस दिन से भी आप शुरू करेंगे that will be your day number 1, और उसके बाद आपने onwards day 2, day 3, day 4, day 5 onward आपने पढ़ते चले जाना है। Bad and doubtful debts, accruals and prepayments, inventory, property plant and equipment, final accounts, ये कुछ चीजें हैं जो आप 30 दिनों में कंप्लीट कर सकते हैं। और ये आपने डेली जितना एक दिन का लेक्चर है उसको उतना पढ़ना है। फॉर एग्जांपल पांचवें दिन आपने क्या पढ़ना है, आपने वीडियो नंबर 10, 11, 12 और 13 पढ़ना है, तो ये डे 5 के अंदर अपलोडेड है।
अगर आपका इसमें कोई कंफ्यूजन है तो आप मुझे Whatsapp group में मैसेज कर सकते हैं। इस course के लिए एक अलग से Whatsapp group बनाया गया है जो आप ज्वाइन कर लेंगे। तो जनाब करना ये होगा कि आपने स्पेसिफिकली ये जो आपका course है इसको फॉलो करते रहना है, course schedule को फॉलो करना है, मॉड्यूल वाइज वीडियोस अवेलेबल हैं और नोट्स भी अवेलेबल हैं। तो इस तरीके से आप लोगों का FAR 1 के लिए तैयारी कंप्लीट हो जाएगी। फिर इसके बाद आप FAR 1 जहां से भी पढ़ना चाहें वहां से पढ़ सकते हैं। I wish you very best of luck. Thank you very much. अल्लाह हाफिज़।